नेशनल अवार्ड विनर कीर्ती सुरेश अपनी अदाइगी के लिए जानी जाती है। अगी का वीडियो देखने से पहले अमारे चैनल एनन वॉलिवुट को अगर आपने अभी तिक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें। ऐसे में फैन्स के लिए ये फिल्म काफी खास है। ऐसे इस थमन फिल्म सरकारू वारी पाजा के म्यूजिक कंपोसर हैं जिदोंने कीर्ती के म्यूजिकल सर्प्राइज के बारे में पताया है। इस बात का खुलासा तब हुआ जब ट्विटर पर एक्ट्रिस के एक फैन ने कयास लगाया कि कीर्ती फिल्म में गाना गाने वाली है। इस पर थमन ने यूजर की बात को नकारती हुई कहा कि वो गाना नहीं गाने वाली है बलकि वो फिल्म में वॉयलिन जरूर बजाने वाली है फिल्म में कीर्थी द्वारा वॉयलिन बजाने की खबर सामने आने के बाद फैंस की उम्मीरे दो गुणी हो गई है फैन्स उनकी स्टार को ना केवल अदाइगी करते देखना चाहते हैं बलकि एक संगीतकार के दौर बल भी सुनना चाहते हैं ऐसे में कीर्थी के लिए ये काफी चुनौतियों से भरा होने वाला है फिल्म से जुड़ी रिपोर्ट्स की मानी तो म्यूजिक कंपोजर थमन कीर्थी सुरेश के म्यूजिकल टैलेंट को एक प्रमोशनल सौंग में भी इस्तिमाल करने वाले हैं जो जल्द ही रिलीज होने वाला है गाने की रिलीज को लेकर थमन नी शोशल मेडिया पर खुद हिंट दिया था वहीं बात करें फिल्म की तो कीर्थी की अपकमिंग फिल्म सरकारू वारी पाचा का डिरेक्शन परशुराम पेटला ने किया है अगर बात की जाए टेक्निकल क्रू की तो ऐसे थमन फिल्म को कमपोस कर रहे हैं आर माथी ने फिल्म की सिनेमेट्रोग्राफी की है मार्थट के वैंकटेश ने इसे एडिट किया है इस फिल्म में महेश बाबू और कीर्ती सुरेश लीट रोल में नजर आएंगे तो आपको हमारे ये वीडियो कैसा लगा और आप कौन से टॉपिक पर वीडियोस देखना चाहते हैं हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं इसके साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले